I am back नए अपडेट के साथ और epf की जो पासबुक की वेबसाइट है, पासबुक का जो फॉर्मेट है वो भी अपने नए अवतार में वापस आ गई है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. आप सभी pf मेंबर्स के लिए एक नया अपडेट है। नया अपडेट epf की जो पासबुक की वेबसाइट है वहां पर epf ने पूरा का पूरा इंटरफेस, पासबुक का जो फॉर्मेट है उसको एक बार फिर से बदल दिया है। जल्दी से मैं आपको बता भी देता हूं, अगर आपको नहीं पता तो, कि कुछ महीने पहले epf ने पासबुक के फॉर्मेट को पूरा का पूरा बदल दिया था। वेबसाइट भी जो है नए डिजाइन, नई डिजाइन करी थी और उसके कुछ दिनों के बाद वापस जो है पुराना फॉर्मेट आ गया था, पुरानी वेबसाइट का इंटरफेस हमें देखने को मिल रहा था। बट अब जो है epf ने एक बार फिर से जो है नया अवतार, नया लुक epf की जो पासबुक की वेबसाइट है, पासबुक का जो फॉर्मेट है उसको दे दिया है। चलिए बिना किसी देरी के मैं आपको दिखा देता हूं, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो कहां पर आपको क्या ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो यहां पर मैं आ गया हूं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहां पर जो है epf का जो पासबुक का पोर्टल है passbook dot E P F India dot G O V dot I N, इसको मैं ओपन कर लेता हूं। और यहां पर देख सकते हो वेबसाइट जो है, यहां पर आपको वेबसाइट का जो लुक है, इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। पहले कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलती थी। अब चलिए यहाँ पर 12 डिजिट का यूएन नंबर, यहाँ पर पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके मैं साइन इन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल मेंशन कर दी है। अब मैं कर लेता हूँ साइन इन और यहाँ पर देख सकते हो सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन मैंने कर लिया है, लॉगिन हो गई है। और यहाँ पर देख सकते हो पूरा का पूरा इंटरफेस जो है बदल गया है। यहाँ पर आपको होम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हो, आपकी कंप्लीट जानकारी आ जाएगी, केवाईसी है या फिर नहीं है, नाम, डेट ऑफ बर्थ कंप्लीट आ जाएगा। यहाँ पर पासबुक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप आपकी जो pf मेंबर आईडी है उसका पासबुक आप देख सकते हो। क्लेम का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके अगर आपने ट्रांसफर कर लिए या फिर एडवांस के लिए या फिर पूरा pf का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है तो वो यहाँ से आप देख सकते हो। सर्विस हिस्ट्री पर क्लिक करके जितनी भी आपकी सर्विस हिस्ट्री है, जितनी भी आपकी pf मेंबर आईडी रहती है वो यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर कैलकुलेटर आपको देखने को मिल जाता है, आप कैलकुलेट कर सकते हो। epf कैलकुलेटर, ईडीएलआई और पेंशन कैलकुलेटर, इनके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, अच्छी तरह से आपको समझाएंगे कि भाई कैसे आपको ये यूज करना है और क्या इनका फायदा है। अब आपको अगर अपना pf का बैलेंस पता करना है कि आपके pf अकाउंट में टोटल कितना pf balance है, तो यहाँ पर देखिए टोटल अवेलेबल बैलेंस यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर जो अमाउंट रहती है वो आपका टोटल pf का बैलेंस है और आपका कितना जमा हुआ एम्प्लॉय शेयर वो यहाँ पर दिखा देगा और कंपनी ने कितना जमा कराया एम्प्लॉयर शेयर वो यहाँ पर दिखा देगा और इन दोनों का जोड़ जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो रहता है ना, ये आपका टोटल pf का बैलेंस है, कंपनी शेयर और नियोक्ता शेयर, पेंशन का पैसा यहाँ पर नहीं दिखाता। क्लियर।
और यहाँ पर आपको ग्राफ देखने को मिल जाएगा। ग्राफ के माध्यम से भी आप समझ सकते हो कि कौन सा हिस्सा जो है एम्प्लॉय शेयर का है और कौन सा हिस्सा एम्प्लॉयर शेयर का है। क्लियर। अब अगर आपकी एक से ज़्यादा PF मेंबर आईडी है तो यहाँ पर देखें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मेंबर वाइज बैलेंस, और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जितनी भी PF मेंबर आईडी रहती है वो यहाँ पर दिखा देगा और कौन सी PF मेंबर आईडी में कितना बैलेंस है वो यहाँ पर दिखा देगा। और ये जो टोटल अवेलेबल बैलेंस रहता है ना, इन सभी मेंबर आईडी का जोड़ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो अगर आपको मेंबर वाइज बैलेंस पता करना है, अगर आपने ट्रांसफर नहीं किया है तो यहाँ से आप देख सकते हो। क्लियर। आप मेंबर वाइज बैलेंस पर क्लिक करेंगे तो ये हाइड हो जाएगी। कोई रिक्वेस्ट आपने सबमिट करी तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी PF ट्रांसफर के लिए या फिर किसी भी तरीके की कोई बैलेंस विड्रॉ एडवांस या फिर पूरा PF का पैसा निकालने के लिए, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी कोई रिक्वेस्ट पेंडिंग है तो। ठीक है, नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपकी जो करंट कंपनी रहती है उसकी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर अब आपको इस तरह का फॉर्मेट आपको देखने को मिलेगा और इसके ऊपर अगर आप चाहते हैं कि भाई कंप्लीट एक वीडियो सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो मैं बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। ठीक है, तो देख सकते हो यहाँ पर नया फॉर्मेट जो है वापस आ गया है और अब जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ यहाँ पर देख सकते हो रात के ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट हो गए हैं तो वीडियो शूट हो रही है, मतलब बारह बजने जा रहे हैं। तो और ये जो वीडियो है आपको कल सुबह मॉर्निंग में मिलेगी देखने को। अभी शूट कर रहा हूँ, फिर एडिट करेंगे, फिर अपलोड करेंगे, तो सुबह आपको वीडियो देखने को मिलेगी। साढ़े सात आठ बजे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो भाई देख सकते हो नया फॉर्मेट वापस आ गया है। ये एक अपडेट आप सभी के साथ शेयर करना था और इसके ऊपर जो मैंने एक वीडियो बना भी रखी है कि कैसे अपना पूरा PF का बैलेंस पता कर सकते हो। जब ये नया फॉर्मेट आया था तब मैंने वीडियो बनाई थी, बट अगर आप कहोगे कि भाई दोबारा से एक वीडियो बनाइए, जो भी नए ऑप्शन है किस लिए यूज किए जाते हैं, तो मैं इसके ऊपर एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, बट इसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना पड़ेगा। तो बस ये एक अपडेट आप सभी के साथ शेयर करना था। जब यहाँ पर पूरा काम कर ले तो लॉगआउट का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और अपना अकाउंट लॉगआउट कर लेना है। तो epfo ने जो है पासबुक के फॉर्मेट को पूरा बदल दिया है। एक बार फिर से नए अवतार में PF की पासबुक की जो वेबसाइट है वो आ गई है। इसके बारे में आपकी क्या राय है, क्या फीडबैक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हमारे टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, क्योंकि जो भी कोई नया अपडेट आता है सबसे पहले मैं अपडेट वहां पर प्रोवाइड कर देता हूं। तो आज की वीडियो में यही अपडेट आप सभी के साथ शेयर करना था। बाकी अपनी राय, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। पुराना फॉर्मेट ठीक, ठीक था या फिर ये नया फॉर्मेट ठीक है, आप बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ठीक है, मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखेगा, बाय बाय, टेक केयर।